नमस्कार, मेरा नाम है दीपक निगम और आप देख रहे हैं Balaji Homes Enterprises. जैसा कि आप सभी ने पिछले वीडियो में देखा, पहले वीडियो में मैंने गजरौला की लोकेशन दिखाई, उसके बाद मैंने हसनपुर तहसील की लोकेशन दिखाई और अब मैं आप लोगों को लोकेशन दिखा रहा हूँ कि आप जो कृषि भूमि और बाग खरीदेंगे तो उनकी लोकेशन कैसी होगी और कैसा क्षेत्र आपको मिलेगा। तो ये वही atrashi रोड है जो हसनपुर तहसील से आगे की तरफ जा रहा है। तो ये जो आप ज़मीनें देख रहे हैं, ये देखिए यहाँ गन्ने की फसल इसमें बोई गई है और ये बिल्कुल मेन रोड की कॉमर्शियल ज़मीनें हैं। ऐसी ज़मीनें तो बिल्कुल ना के बराबर हैं जो सेल में हैं, अगर हैं भी तो काफ़ी महंगी ज़मीनें आपको मिलेंगी। इन पे देखिए जिस तरह से ये दुकानें बनाई गई हैं, ये बिल्कुल मेन रोड की हैं, तो इन पे आप दुकान वगैरह बना सकते हैं। ऐसी ज़मीनें यहाँ बहुत महंगे रेट में हैं जो करीब 35 लाख 40 लाख रुपए बीघा मांगते हैं। ये जो ज़मीनें हैं जो मैं आपको अब दिखाने जा रहा हूँ, ये अंदर की तरफ है। तो आप ये रास्ता देखिए, आप लोगों का जैसे बाग पर आना जाना होगा तो आपको इस तरीके की यहाँ सड़कें रोड मिलेंगी। ये दोनों तरफ देखिए गन्ने की फसल बोई गई है, ये एग्रीकल्चर लैंड है, कृषि भूमि है। ऐसी ज़मीनें अंदर से जो मेन रोड है वहाँ से 2 किलोमीटर अंदर, 1.5 किलोमीटर अंदर होती हैं और आपको करीब जो है 5 लाख रुपए, 6 लाख रुपए, 7 लाख रुपए बीघा के हिसाब से मिल जाएंगी। ये आम के बाग हैं और आम की प्रजाति की अगर मैं बात करूं तो यहाँ लगभग सभी प्रजाति के आपको मिल जाएंगे। यहाँ फजली भी है, लंगड़ा भी है, चौसा भी है, दशहरी है, सभी के आपको बाग यहाँ पर मिल जाएंगे। कुछ बाग हैं जो पुराने लगे हुए हैं और कुछ बाग हैं जिनमें आपको नए पौधे भी मिल जाएंगे, कुछ बाग हैं जिनमें बीज के पौधे भी लगे हुए हैं। तो ये देखिए अभी आम की फसल चल रही है तो पेड़ों पर आम लगे हुए हैं। ऐसी जो लोकेशन है ये मेन रोड से करीब 2.5 किलोमीटर 3 किलोमीटर अंदर होती है और ऐसे बागों की जो लोकेशन है, इसकी जो डिमांड है वो करीब 5 लाख रुपए बीघा के आसपास होती है। इसके अलावा भी यहाँ बहुत सारी लोकेशन आपको मिलेगी जिनमें आपको आम के बाग, छोटे बने हुए Farm House, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ये जो आप देख रहे हैं ये आम का बाग है और इसमें सभी प्रजाति के आपको आम लगे हुए मिल जाएंगे। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप एक बार हमारा डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़िए। दिल्ली में जो लोग रहते हैं, गाजियाबाद में रहते हैं, फरीदाबाद में रहते हैं, उन लोगों के लिए ऐसी लोकेशन है कि अगर आप चाहते हैं कि हम डेली अप डाउन कर लें तो आप यहाँ से डेली अप डाउन भी कर सकते हैं, या जब भी आप चक्कर लगाना चाहें हफ्ते में 10 दिन में, तो ये ऐसी लोकेशन है कि आप सुबह आकर के शाम को यहाँ से आराम से वापस जा सकते हैं। ये देखिए सभी यहाँ आमों के बाग हैं और अगर फसल की बात करूँ तो यहाँ एग्रीकल्चर भूमि में सभी फसलें आपको यहाँ पर हो जाती हैं, चाहे वो बाजरा हो, गेहूँ हो, धान हो, सभी चीज़ जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये रास्ते इस तरह से होते हैं बागों के और ये रास्ता मेन रोड पर भी आपको कनेक्टिविटी इन रास्तों से मिल जाएगी। और ये देखिए जो अंदर के रास्ते हैं, ये बाग वो हैं जो बिल्कुल मेन रोड से सटे हुए हैं, मेन रोड की कनेक्टिविटी में आपको मिल जाएंगे। हमारे काफ़ी सारे दर्शक हमें फ़ोन करते थे कि सर कृषि भूमि हो, आमों के बाग हों तो आप एक बार दिखाइए। तो ये लोकेशन आप लोगों के लिए सबसे अच्छी है। और अगर आप चाहते हैं कि आप गढ़, ब्रजघाट या हापुड़ के आसपास ज़मीन लेना चाहते हैं तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे संपर्क नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आप हमें फ़ोन कॉल और व्हाट्सएप के ज़रिए सूचना दे सकते हैं कि सर हमारा कैसा रिक्वायरमेंट है, आप हमें बताइए और हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों तक सही जानकारी पहुंचा सकें। ये रास्ता देखिए आगे जा कर के फिर मेन रोड में कनेक्ट हो जाता है और ये वो मेन रोड है जो गजरौला से और sambhal की ओर जाता है। और अब हम चल रहे हैं वापस हसनपुर तहसील से गजरौला की ओर। ये आसपास दोनों तरफ देखिए कुछ हिस्सा है जिनमें आपको बाग मिल जाएंगे। जैसे ये सामने आप देख रहे हैं दोनों तरफ बाग है, लेकिन ऐसी ज़मीनें बहुत ही महंगी हैं, बहुत महंगे रेट पर आपको यहाँ पर मिलेंगी। लेकिन अगर आप ऐसी ज़मीन का भी रिक्वायरमेंट है, अगर आपका, अगर आप पेट्रोल पंप लगाना चाहते हैं या आप कोई कॉमर्शियल एक्टिविटी, होटल बनाना चाहते हैं, रेस्टोरेंट बनाना चाहते हैं, तो ये ज़मीन फिर आप लोगों के लिए अच्छी रहेगी। अगर ज़मीन बीघा की बात करूं तो यहाँ छोटे बाग भी आपको मिल जाएंगे, लगभग 10 बीघे, 12 बीघे, 15 बीघे ऐसे भी बाग मिल जाएंगे। और अगर आप बड़े बाग लेना चाहते हैं 50 बीघे, 100 बीघे के, तो आपको ऐसे भी बाग मिल जाएंगे। ये देखिए अब हम हसनपुर से एन एच ट्वेंटी फोर पर आ चुके हैं और ये रास्ता यहाँ से गाजियाबाद के लिए भी चला जाता है, दिल्ली के लिए, और दूसरी तरफ जो है मुरादाबाद के लिए चला जाता है। तो अभी हम गाजियाबाद की ओर चल रहे हैं और नेशनल हाईवे 24 की ये लोकेशन है पूरी। ये वीडियो आपको कैसा लगा? हालांकि थोड़ा वीडियो बड़ा हो गया है, लेकिन आप लोगों तक सही जानकारी हमने पहुंचाई है। और ये वीडियो तीन पार्ट में बना है। पहले पार्ट में आपको गजरौला दिखाया है, दूसरे पार्ट में आपको हसनपुर तहसील दिखाई है और तीसरे पार्ट में आपको पूरे बागों के बारे में जानकारी दी है कि यहाँ कैसे बाग आपको मिलेंगे। तो ये अभी हम गजरौला से और गाजियाबाद दिल्ली की ओर चल रहे हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं कुछ और नया लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।